नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि लास्ट की दो वीडियो से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ गोचर के बारे में ही कि विभिन्न ग्रह जब अपनी राशि चेंज करते हैं तो कैसा फल देते हैं। अभी मैंने आपको बताया था कि सूर्य अपनी राशि छोड़ के दूसरी राशि में जाता है तो किसी जातक के लिए कैसा होता है, या हर जातक के लिए कुछ ना कुछ फल वो देता है, तो वो कैसे फल देता है। तो वो देखने के लिए जरूरी है कि जातक को ये मालूम होना कि उसकी राशि क्या है, जन्म राशि क्या है, यानी उसकी कुंडली में चंद्रमा किस राशि में बैठा है। उसके बेस पे वो जान सकता है कि सूर्य अगर राशि चेंज कर रहा है, सूर्य अगर एक धनु राशि से मकर राशि में आ रहा है या मकर से कुंभ में आ रहा है, तो क्या फल उसको मिलेंगे। तो इसी प्रकार मैंने सूर्य का बताया और चंद्रमा का बताया। आज हम पढ़ते हैं मंगल के बारे में कि मंगल जब अपनी राशि चेंज करता है तो किस तरह के फल किन किन राशियों वालों को मिलते हैं। अब ये आपको देखना है कि आपकी राशि कौन सी है, तो आपके अनुसार फल कौन सा होगा। इसमें तो जनरल रूल दिया हुआ है जिसके अनुसार आप अपनी राशि को समझकर अपना फल निकाल सकते हैं। मंगल एक राशि में 45 डेज रहता है, 45 दिन रहता है। ये हम सब लोग जानते हैं कि मंगल एक राशि में 45 दिन रहता है। तो मंगल का ये है कि मंगल जन्मकालीन चंद्र राशि से, मतलब जहां जिस राशि में आपका चंद्रमा बैठा है, जिस राशि में आपका चंद्रमा बैठा है, अगर उसी राशि में मंगल प्रवेश कर रहा हो गोचर में, जिस राशि में आपका चंद्रमा बैठा है जन्म कुंडली में, उसी राशि में मंगल गोचर में अगर प्रवेश कर रहा हो तो मन के भीतर ही भीतर किसी कारण से शोकाकुल या चिंता युक्त होता है इंसान। उसको शोक होता है, उसको वरीज होती है, उसको चिंता होती है, उसके कुटुंबियों से उसका वियोग होता है, उसको मेंटल स्ट्रेस हो जाती है, रक्त संबंधी रोग हो जाते हैं, पित्त जनित रोग हो जाते हैं उसको, क्योंकि मंगल पित्त का कारक है, तो पित्त जनित रोग भी उसको हो जाते हैं, ज्वर हो जाता है या उष्णता पैदा करने वाले रोग होते हैं, क्योंकि मंगल अग्नि ग्रह काउंट होता है, अग्नि ग्रह है, तो अग्नि के जो रोग होते हैं, ज्वर या उष्ण पैदा, उष्णता पैदा करने वाले रोग होते हैं, इस तरह के रोग जातक को हो जाते हैं अगर मंगल उस राशि में प्रवेश करता है जिस राशि में जातक का चंद्रमा बैठा हुआ है। अब मंगल जिस राशि में जातक का चंद्रमा बैठा है उससे दूसरे भाव में मंगल प्रवेश करता है गोचर में, तब क्या होता है? तब धन हानि होती है, जो जमा धन होता है उसकी हानि होती है, वाणी आपकी कठोर हो जाती है, आप सॉफ्ट नहीं बोलते, कठोर बोलते हैं। दूसरे भाव से हम लोग परिवार कुटुंब को भी देखते हैं तो उनके साथ समस्या होती है, परिवार से समस्या होती है, कुटुंब से समस्या होती है, खाने पीने की समस्या होती है, क्योंकि दूसरे दूसरे भाव से हम खाने पीने की भी चीजों को देखते हैं, यानी दूसरे भाव से संबंधित जो भी चीजें हैं उनके अंदर प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है।
अब मंगल का तीसरा गोचर, यानी मंगल ऐसे भाव में गोचर करे जो आपकी जन्मकालीन राशि से तीसरा भाव हो, तब कैसा गोचर होता है? वो गोचर बहुत शानदार होता है। वो आपका पराक्रम बढ़ाता है, आपके भाई बहनों से आपका प्रेम इंक्रीज करता है। आपको खेल कूद में अगर आप हिस्सा ले रहे हैं या आप खेल कूद में कोई सिलेक्शन आपका हो रहा है तो उसमें आपकी सफलता निश्चित है, आपको सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। अगर मंगल का गोचर ऐसी राशि में हो रहा है जो आपके जन्मकालीन राशि से तीसरे भाव में है और ऐसे में आपकी टीम का कोई सिलेक्शन हो रहा है और आप टीम में खेलना चाहते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन मिलेगा, वो जरूर मिलेगा, क्योंकि मंगल आपके बिल्कुल अनुकूल चल रहा है। अगर मंगल चौथे स्थान में प्रवेश करे, यानी जिस राशि में जिस राशि में चंद्रमा है आपकी कुंडली के अंदर, उससे चौथे स्थान में मंगल गोचर में आए तो चौथे भाव के जो रिजल्ट होते हैं उनमें कमी आ जाती है। स्थान भ्रंशता, स्थान भ्रंशता मीन्स कि आपको स्थान छोड़ना पड़ सकता है, आपकी नौकरी छूट सकती है, आपको मानसिक अशांति हो सकती है। चौथे भाव से संबंधित जितनी भी चीजें हैं, माता को समस्या हो सकती है, ट्रांसफर हो सकता है। अगर आप जॉब में हैं तो आपका ट्रांसफर हो सकता है और ऐसी जगह ट्रांसफर आपका हो सकता है जहां आप बिल्कुल ना चाहते। तो इस तरह की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं अगर मंगल उस राशि में प्रवेश करे जो जन्मकालीन चंद्र राशि से चौथे भाव में पड़ती है। जो जन्मकालीन राशि से पांचवें भाव में पड़ती है, अगर मंगल उस राशि में प्रवेश करे गोचर में तो क्या होता है? वो भी अच्छा नहीं होता। बिना कारण चिंता होती है, बुद्धि विवेक की हानि होती है, संतान से समस्या होती है, संतान को कष्ट होता है, लोगों से कलह होती है। अगर शेयर मार्केट वगैरह में आप कुछ चीज इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसमें नुकसान होता है। शेयर मार्केट में ऐसी इस समय बचना चाहिए। जब मंगल आपकी जन्मकालीन राशि से पांचवें भाव में गोचर कर रहा हो तो आपको शेयर मार्केट से बिल्कुल बचना चाहिए। शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, निश्चित रूप से उसमें हानि होगी, क्योंकि पांचवें भाव से संबंधित जो भी चीजें हैं वहां हानि होगी। पेट संबंधी रोग हो सकते हैं। छठा, यानी मंगल उस राशि में गोचर करे जो जन्मकालीन राशि से छठे भाव में है, तब क्या है? ये गोचर अच्छा होता है, तो छठे भाव के रिजल्ट जो होते हैं वो अच्छे मिलेंगे। आपकी कलह खत्म होगी, आपका ऋण खत्म होगा, आपकी शत्रुता खत्म होगी, आपके रोग खत्म होंगे। अगर आप नौकरी ढूंढ रहे हैं या नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो उस दौरान आपको नौकरी मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं नौकरी मिलने के।
तो शत्रुओं से विजय प्राप्त होगी आपकी, धन प्राप्ति होगी, सब कामों में अनुकूलता होगी। छठा जो गोचर होता है मंगल का, जन्म राशि से छठा गोचर, वो अच्छा गोचर कहलाता है। अब यही मंगल अगर जन्म राशि से सातवां गोचर करे, यानी उस राशि में जाए जो जन्मकालीन राशि से सातवें नंबर पे पड़ती है, तो वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम आती है, स्त्री से वाद विवाद होता है, नेत्र रोग हो जाते हैं, उदर रोग हो जाते हैं, प्रॉब्लम्स स्टार्ट होनी शुरू हो जाती हैं। बिजनेस अगर आप करते हैं तो बिजनेस पार्टनर से आपकी प्रॉब्लम स्टार्ट होनी शुरू हो जाती है। आपकी विदेश यात्रा होती है तो वो असफल यात्रा होती है, वो सफल यात्रा नहीं होती, क्योंकि सातवें से विदेश यात्रा भी देखते हैं, सातवें से बिजनेस पार्टनर भी देखते हैं, बिजनेस भी देखते हैं। तो ये सातवें भाव संबंधी रिजल्ट जो होते हैं वो इतने अच्छे नहीं मिलते। नवे भाव में गोचर करे अगर मंगल, जन्मकालीन राशि से नवे भाव में अगर मंगल गोचर करे तो क्या होता है? तो नवे भाव के रिजल्ट अच्छे नहीं मिलेंगे, भाग्य की हानि होगी। अगर कोई ऐसा काम कर रहे हैं जहां भाग्य की जरूरत है आपको, तो वो काम नहीं बन पाएगा। अर्थनाश होगा, अर्थनाश मीन्स धन का नाश होगा, शरीर में निर्बलता आएगी, ये सब चीजें होती हैं। तो धर्म की हानि होती है, इस तरह की चीजें होनी शुरू जाती हैं अगर जन्मकालीन राशि से नवा गोचर करे आपका मंगल, और जन्मकालीन राशि से दसवां गोचर करे मंगल, यानी जन्मकालीन राशि जहां आपकी है उससे दसवें भाग में गोचर मंगल करे तो दसवें भाग के रिजल्ट जो है आपको अच्छे नहीं मिलते। आपकी नौकरी लगने वाली हो तो नौकरी नहीं लग पाती है, कार्य में असफलता होती है, जो भी कार्य आप स्टार्ट करते हैं उसके अंदर आपको सफलता नहीं मिल पाती, जो भी कार्य करते हैं उसके अंदर आपको हानि मिलती है, परिश्रम बहुत ज्यादा लगता है, यानी दसवें भाव संबंधी रिजल्ट आपको अच्छे नहीं मिलते। लेकिन यही मंगल अगर उस राशि में गोचर करे जो राशि जन्मकालीन राशि से ग्यारहवें भाव में है, तो वारे न्यारे होते हैं, बहुत लाभ होता है, धन का लाभ होता है, आपकी सारी इच्छाएं पूरी होती हैं, फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर्स उसके अंदर होता है, इंटरनेशनल रिलेशंस आपके बढ़ते हैं। आप कोई इंटरनेशनली एमओयू साइन करने जा रहे हैं किसी कंपनी के साथ या किसी भी बिजनेस के लिए, तो आपको उसमें सफलता मिलती है। बड़े भाई बहनों से आपका अच्छा आपको आदर प्राप्त होता है, प्यार प्राप्त होता है। तो ग्यारहवें भाव में गोचर जो है वो गोचर बहुत अच्छा है।
और इसी प्रकार अगर मंगल जन्मकालीन राशि से बारहवें भाव में गोचर करे तो वो गोचर बिल्कुल अच्छा नहीं होता, व्यय बढ़ जाता है, हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर्स बढ़ जाते हैं, रोग हो जाता है। जो भी बारहवें भाव संबंधी रिजल्ट हैं वो बारहवें भाव संबंधी रिजल्ट हमको अच्छे नहीं मिलते, चिंता हो जाती है, नींद ना आने की प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि नींद ना आना भी बारहवें भाव से ही देखते हैं, उद्वेग हो जाता है, ये भी बारहवें भाव से देखते हैं। तो ये सब प्रॉब्लम बारहवें भाव से, उसके बारहवें गोचर से होनी शुरू हो जाती है। तो ये था मंगल का गोचर। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, और कोई चीज छूटी हो तो माफी चाहता हूँ। और अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और इसके अलावा हम लोग क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं astrology की, जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।